नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। आज की ये वीडियो है हरियाली तीज के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हरियाली तीज व्रत कब है, 18 या 19 को, यानी कि सावन की जो तीज आती है वो कब है, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, क्या पूजा विधि है, क्या मंत्र है, पूजन सामग्री क्या है और साथ ही इस व्रत का क्या महत्व है, संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आपके मन में कोई भी आपका सवाल है भारतीय तीज त्योहार पर्व को लेकर तो आप दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। हरियाली तीज श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को कहा जाता है। इस साल हरियाली तीज 19 अगस्त को मनाई जाएगी। इसे श्रावणी तीज भी कहा जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं पति की दीर्घायु के लिए व्रत करती हैं और भगवान शंकर व माता पार्वती जी की पूजा करती हैं। कुछ स्थानों पर कुंवारी कन्याएं भी सुयोग्य वर पाने के लिए तीज का व्रत करती हैं। हरियाली तीज पर महिलाएं अपनी सखियों के साथ मिलकर पेड़ पर झूला डालती हैं और सावन के लोकगीत गाकर इस त्योहार की खुशियां मनाती हैं। इस दिन हरे रंग का विशेष महत्व है, इसलिए इस दिन हरी साड़ी के साथ हरी चूड़ियां भी पहनने का प्रचलन है। हरियाली तीज का महत्व। हरियाली तीज को लेकर ऐसी मान्यता है कि यह व्रत सबसे पहले माता पार्वती ने महादेव को अपनी पति के रूप में पाने के लिए किया था। इस व्रत को करने से पति की दीर्घायु के साथ-साथ संतान प्राप्ति की इच्छा भी पूर्ण होती है। इस व्रत को करने से महिलाओं को शिव पार्वती जैसा अखंड सौभाग्य प्राप्त होता है। हरियाली तीज प्रमुख रूप से पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान में मनाई जाती है। हरियाणा तीज हरियाली तीज का धार्मिक महत्व की अगर हम बात करें तो हरियाली तीज को भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन का प्रतीक माना गया है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार मां पार्वती ने भगवान शंकर को अपने पति के रूप में प्राप्त करने के लिए 108 जन्मों तक कठोर तप किया था। इस कठोर तप के बाद भगवान शिव ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार किया था। ऐसा भी कहा जाता है कि ये हरियाली तीज के दिन अर्थात श्रावण माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि पर हुआ था। उस समय से ही श्रावण माह की तृतीया के दिन भगवान शिव और माता पार्वती सुहागिन स्त्रियों को अपना आशीष प्रदान करते हैं। यही वजह है कि इस दिन भगवान शंकर और माता पार्वती के पूजन से सुहागिन स्त्रियों को सौभाग्यपूर्ण जीवन और उनके पतियों को लंबी आयु की प्राप्ति होती है। हरियाली तीज के दिन कुंवारी कन्याएं मनोवांछित वर की प्राप्ति के लिए व्रत करती हैं और वही सुहागिन महिलाओं द्वारा निर्जला व्रत किया जाता है।
हरियाला तीज का शुभ मुहूर्त। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया का आरंभ 18 अगस्त को रात आठ बजकर एक मिनट से माना जा रहा है, जो कि 19 अगस्त को देर रात दस बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगी। इसलिए उदय की तिथि के मान्यता के अनुसार तीज का त्योहार 19 अगस्त को मनाया जाएगा। अगर मुहूर्त की बात करें तो सुबह मुहूर्त है सुबह सात बजकर सैंतालीस मिनट से सुबह नौ बजकर बाईस मिनट तक। दोपहर का मुहूर्त रहेगा बारह बज के बत्तीस मिनट से दोपहर के दो बज के सात मिनट तक। शाम का मुहूर्त होगा शाम के छह बज के बावन मिनट से सात बज के पंद्रह मिनट तक और रात का मुहूर्त होगा प्रातः बारह बजकर दस मिनट से और 20 अगस्त 2023 को प्रातः बारह बज के पचपन मिनट तक। तो कैसे मनाई जाती है हरियाली तीज? हरियाली तीज के दिन कुछ स्थानों पर महिलाएं निर्जला व्रत रखती हैं तो कुछ स्थानों पर महिलाएं फलाहार करके भी यह व्रत करती हैं। इस दिन महिलाएं हाथों में मेहंदी लगाती हैं और सोलह श्रृंगार करती हैं। इस दिन हरे रंग का खास महत्व दिया जाता है। सर से पांव तक महिलाएं हरे रंग का श्रृंगार करती हैं। हरे रंग को बुध से जोड़कर देखा जाता है। इस दिन हरा रंग धारण करने से बुध मजबूत होता है और संतान सुख की प्राप्ति होती है। घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। हरियाली तीज पर सुहागिनें तीन काम जरूर करें। श्रृंगार में हरे रंग का इस्तेमाल। हरियाली तीज सुहाग का पर्व है और सावन में आने से इसका महत्व दोगुना हो जाता है, क्योंकि सावन में चारों ओर हरियाली रहती है। हरा रंग शिव जी को भी अति प्रिय है, इसलिए इस दिन स्त्रियां हरे रंग की चूड़ियां, हरी साड़ी, मेहंदी लगवाएं, सोलह श्रृंगार का पूजा करें। व्रत पूजा। इस दिन सुहागिनें और कुंवारी लड़कियों को सूर्योदय से पहले उठकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए। पूरे विधि विधान के साथ शंकर जी और माता पार्वती जी की पूजा करें। फिर अगले दिन व्रत का पारण करें। ये व्रत निर्जला रखा जाता है। झूले का महत्व। हरियाली तीज पर झूला झूलने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। इस दिन महिलाएं झूला झूलकर बड़े हर्षोल्लास के साथ ये त्योहार मनाती हैं और साथ ही लोकगीत गाकर भी शंकर पार्वती जी को प्रसन्न करने का प्रयास करती हैं। हरियाली तीज व्रत की पूजा विधि। शिव पुराण में हरियाली तीज का वर्णन करते हुए कहा गया है कि इस दिन भगवान शिव और मां पार्वती का पुनर्मिलन हुआ था, इसलिए इस व्रत की विवाहित स्त्रियों के लिए बड़ी महिमा है। इस दिन महिलाएं महादेव और माता पार्वती के लिए व्रत एवं उनकी पूजा अर्चना करती हैं। हरियाली तीज के दिन साफ सफाई करके घर को तोरण और मंडप से सजाएं। एक चौकी पर मिट्टी में गंगा जल मिलाकर शिवलिंग, श्री गणेश, मां पार्वती और उनकी सखियों की प्रतिमा का निर्माण करें।
सभी देवी देवताओं की मिट्टी की प्रतिमा बनाने के उपरांत सुहाग की समस्त सामग्रियों को एक थाली में एकत्रित करें और माता पार्वती को अर्पित करें। माँ पार्वती के बाद भगवान शंकर को वस्त्र अर्पण करें। इसके बाद देवताओं का ध्यान करते हुए षोडशोपचार पूजन करें। अंत में हरियाली तीज की कथा सुननी या पढ़नी चाहिए। हरियाली तीज व्रत की पूजा पूरी रात चलती है और इस दौरान महिलाओं द्वारा जागरण और कीर्तन भी किए जाते हैं। हरियाली तीज से कुछ हमारी परंपराएं भी जुड़ी हैं। सावन के माह में आने वाले त्योहारों को नवविवाहित स्त्रियों के लिए अत्यंत विशेष माना गया है और हरियाली तीज के अवसर पर महिलाओं को ससुराल से मायके बुलाया जाता है। हरियाली तीज से एक दिन पूर्व सिंझारा मनाने की परंपरा है, जिसको हम आमतौर पर सिंधारा भी कहते हैं। इस दिन ससुराल पक्ष से नवविवाहित स्त्रियों को वस्त्र, आभूषण, श्रृंगार का सामान, मेहंदी, मिठाई आदि भेजी जाती है। इस तीज के अवसर पर मेहंदी लगाना अत्यधिक शुभ माना जाता है। महिलाएं एवं युवतियां अपने हाथों पर मेहंदी लगाती हैं। साथ ही हरियाली तीज पर पैरों में आलता भी लगाया जाता है। यह सुहागिन महिलाओं की सुहाग की निशानी मानी जाती है। हरियाली तीज के दिन सुहागिन स्त्रियां अपने सास के पैर छूकर उन्हें सुहागी देती हैं और अगर सास नहीं है तो सुहागा जेठानी या किसी अन्य वृद्धा को भी दिया जा सकता है। इस अवसर पर महिला श्रृंगार व नए वस्त्र पहनकर श्रद्धा व भक्ति भाव से मां पार्वती की पूजा करती हैं। हरियाली तीज के दिन महिलाएं एवं कुंवारी कन्याएं खेत या बाग में झूले झूलती हैं और लोकगीत पर नृत्य करती हैं। हरियाली तीज के लिए कुछ पूजन सामग्री की जरूरत होती है, जैसे कि मां पार्वती और शिव जी की मूर्ति, पूजा के लिए चौकी, पीला वस्त्र, कच्चा सूत, नए वस्त्र, केला के पत्ते, बेलपत्र, भांग, धतूरा, शमी के पत्ते, जनेऊ, जटा, नारियल, सुपारी, कलश, अक्षत या चावल, दुर्वा घास, घी, कपूर, अबीर, गुलाल, श्रीफल, चंदन, गाय का दूध, गंगा जल, दही, मिश्री, शहद और पंचामृत। तो ये थी दोस्तों आप सभी लोगों के लिए हरियाली तीज के बारे में संपूर्ण जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। आप हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।